आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ आ, कल की स्टोरी का दूसरा भाग लेके। और दोस्तों आ, यदि आप चैनल पर नए हैं या फिर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं क्योंकि जो स्टोरी आज मैं कवर करने वाला हूँ ये कल की ही स्टोरी का सेकंड पार्ट है और आज इस स्टोरी को हम पूरा कर लेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कहानी को अच्छे से समझने के लिए कि यदि आपने अभी पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे देख लें और उसके बाद ये सेकंड जो वीडियो है ये उसके बाद का है और आज ये स्टोरी पूरी कवर हो जाएगी। तो दोस्तों कल हमने इसको यहाँ तक से छोड़ा था, अब हम इसको यहीं से पढ़ना शुरू करते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कहानी को बिल्कुल ध्यान से सुने और यदि आज की स्टोरी में आपको कोई नया वर्ड या फिर नया स्ट्रक्चर मिले तो आप उसे नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। After some time a sadhu opened the door and entered the house. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वाक्य है ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है जहां वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। ओपन मतलब खोलना, सेकंड फॉर्म में ओपनड मतलब आफ्टर सम टाइम कुछ समय के बाद, अ साधु एक साधु ने, ओपन the door एक साधु ने दरवाज़ा खोला, एंड एंटर्ड the house और घर में प्रवेश किया। He found a bundle lying on the floor. दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है इस वाक्य में पास्ट ये पास्ट कॉन्टिन्यूस का वाक्य है जहाँ पर आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया गया है। लाई का मतलब पड़े होना और ये फोर्थ में लाइंग, और दोस्तों बंडल का मतलब होता है गठरी। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? ही फाउंड उसने पाया, अ बंडल एक गठरी, लाइंग पड़ी हुई, ऑन the floor फर्श पर। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? He found a bundle lying on the floor मतलब उन्होंने एक गठरी को फर्श पर पड़ा हुआ पाया। The the sadhu thought who has left this bundle. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वाक्य है ये भी हमारा पास्ट का अफर्मेटिव वाक्य है और जहाँ सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। थिंक मतलब होता है सोचना, सेकंड फॉर्म है थॉट। The sadhu thought मतलब कि साधु ने सोचा, who has left this bundle. दोस्तों ये जो वाक्य है ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य है और जब हम प्रेजेंट परफेक्ट में कोई भी वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर हैज़ या हैव का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जाती है। लीव का मतलब होता है छोड़ना और थर्ड फॉर्म है लेफ्ट। और दोस्तों उसके अलावा यहाँ पर हु का प्रयोग किया गया है। हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है, जब हम किसी का रेफरेंस देते हैं तो हु का प्रयोग किया जाता है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? साधु ने सोचा who has left this bundle मतलब या, इस गठरी को इस गठरी को किसने छोड़ा है।
Who came to the house और दोस्तों ये भी ये हमारा पास्ट का अफर्मेटिव वाक्य है जहाँ सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है और यहाँ पर भी रिलेटिव प्रोनाउन का प्रयोग किया गया जैसे मैंने आपको बताया, जब हम किसी का रेफरेंस देते हैं तो हु का प्रयोग करते हैं रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में। तो क्या अर्थ हुआ? Who came to the house मतलब घर पर कौन आया? When I was away away का मतलब होता है दोस्तों दूर होना। When I was away जब मतलब मैं जब मैं नहीं था, जब मैं दूर था तो घर पर कौन आया, ऐसा उन्होंने सोचा। He quickly opened the bag. Quickly का मतलब होता है जल्दी से और ओपन मतलब खोलना, सेकंड फॉर्म में open. He quickly open the bag मतलब उन्होंने जल्दी से uh, उस बैग को मतलब थैले को खोला। एंड फाउंड और उन्होंने पाया, found it full of ash. दोस्तों ऐश का मतलब होता है, ऐश का मतलब होता है राख। And found it full of ash और उन्होंने उसे राख से भरा हुआ पाया। आगे देखिए, Kalu also saw this from behind the cupboard. Cupboard का मतलब होता है अलमारी। और दोस्तों ये भी हमारा पास्ट का अफर्मेटिव वाक्य है जहां सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। सी का मतलब होता है देखना, सेकंड फॉर्म है सॉ। कालू ऑल्सो और सॉ का ऑल्सो मतलब होता है भी। Kalu also saw this, Kalu ने भी, कालू ने भी ये देखा फ्रॉम बिहाइंड द कपबोर्ड, अलमारी के पीछे से। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ कि कालू ने भी इसको देखा अलमारी के पीछे से। चलिए आगे देखिए, but how could the gold pieces in my bag turn into ash. और दोस्तों देखिए ये जो वाक्य है ये इंट्रोगेटिव का वाक्य है और इस वाक्य में कुड का प्रयोग किया गया है हेल्पिंग ऑफ के रूप में। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जब आप कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहां वाक्य के नेचर में आप ये दिखाना चाहते हैं कि किसी भी तरह की संभावना के बारे में बात हो रही है, तो उस संभावना को प्रदर्शित करने के लिए कुड का प्रयोग हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया जाता है। तो आप इस चीज़ को भी नोट कर सकते हैं, जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाएंगे जहाँ पे संभावना को दर्शाना चाहते हैं तो कुड का प्रयोग किया जाएगा, साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई जाएगी। और दोस्तों टर्न का मतलब होता है किसी चीज़ का बदल जाना, पलटने को भी टर्न कहते हैं और किसी चीज़ का रूप बदलने को भी टर्न कहते हैं। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? बट लेकिन how could the gold pieces in my bag turn into ash. उसने क्या सोचा कि आ, मेरे आ, थैले में, मेरे जो बैग में सोने के पीस हैं, मतलब सोने के टुकड़े हैं, वो राख में कैसे बदल सकते हैं। I had myself picked them and filled the bag. और दोस्तों ये जो वाक्य है यहाँ हैड के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, तो ये हमारा पास्ट परफेक्ट का वाक्य है। पास्ट परफेक्ट का मतलब होता है पास्ट में किसी क्रिया का पूरा होना पाया जाना, जहाँ पर हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जाती है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? I had myself picked them मतलब मैंने इनको खुद उठाया था, दैम मतलब इनको, एंड फिल्ड द बैग और थैले को भरा था।
वंडर्ड कालू, वंडर का मतलब होता है किसी चीज़ के ऊपर आश्चर्य करना, और सेकंड पे वंडर्ड, वंडर्ड कालू मतलब कालू को आश्चर्य हुआ। तो दोस्तों जाहिर सी बात है, जैसा हमने कहानी के अंदर देखा था, ये जो कालू नामक चोर था वो उस घर में घुस आया था और उसने वहाँ बहुत सारा सोना अपने बैग में रख लिया था। तो जब साधु जी ने उस बैग को खोला, उस थैले को जिसके अंदर से राख निकली, तो ये जो <clears throat> चोर था उसके लिए बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य कर देने वाली बात थी, क्योंकि उसने अपने हाथों से ही उस सोने को अपने बैग में रखा था और जब उसने देखा कि ये सोना नहीं मतलब कि राख में बदल गया, तो ये वो जब बहुत ज़्यादा वो आश्चर्यचकित हो गया, उसे बहुत आश्चर्य हुआ। चलिए आगे देखिए, आफ्टर सम टाइम मतलब कुछ समय के बाद, when the sadhu was leaving, leave मतलब होता है रवाना होता, रवाना होना, कहीं से जाना। When the sadhu was leaving मतलब the house मतलब जब जो साधु घर से जा रहे थे, Kalu appeared before him, before मतलब सामने, अपीयर मतलब होता है सामने, प्रकट होना, दिखना। Kalu appeared before him, Kalu उनके सामने प्रकट हुआ। As he was very curious to know the fact, दोस्तों क्यूरियस एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है उत्सुक। तो इसका क्या अर्थ हुआ, एज जैसे कि he was very curious to know मतलब वो इस बात को जानने में बहुत जिज्ञासु था, बहुत उत्सुकता, उत्सुक था। The fact, उस सच को जानने में बहुत ज़्यादा उत्सुक, उत्सुक था। He said, उसने कहा, महाराज I am a thief, महाराज मैं एक चोर हूँ। आई एंटर्ड योर हाउस मतलब मैंने आपके घर में प्रवेश किया, लास्ट नाइट पिछली रात, टू स्टील समथिंग कुछ चुराने के लिए। और दोस्तों आप इस वर्ब को नोट कर लीजिए, S T E A L, steal का मतलब होता है चुराना, और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो उसने पूरी बात क्या बताई कि महाराज I am a thief, मैं एक चोर हूँ। I entered your house last night to steal something मतलब पिछली रात में आपके घर में दाखिल हुआ, प्रवेश किया कुछ चुराने के लिए। I saw the gold pieces lying on the floor मतलब मैंने सोने, और ये सी की सेकंड फॉर्म है सॉ, जिसका मतलब देखना और लाइंग मतलब पड़े होना। I saw the gold pieces lying on the floor मतलब मैंने सोने के टुकड़ों को फर्श पर पड़े हुए देखा। I collected those pieces, collect मतलब इकट्ठा करना, second form collected, I collected those pieces, मैंने उन टुकड़ों को इकट्ठा किया, इन माई बैग अपने थैले में। The bundle मतलब कि गठरी, विच यू ओपनड जो आपने खोली, इज माइन वो मेरी है, बट लेकिन, नाउ अब, it is, but now it is filled with ash लेकिन अब ये राख से भरा हुआ है। I do not understand how the gold pieces have changed into ash, please explain. क्या मतलब हुआ? I do not understand. दोस्तों ये जो वाक्य है ये प्रेजेंट इनडेफिनिट का नेगेटिव वाक्य है, जहाँ पर सब्जेक्ट के बाद do not या डज not का प्रयोग किया जाता है। यदि subject I, we, you, they या फिर प्लूरल नाउन होगा तो do not, और ही, she, it या सिंगुलर नाउन होने पर डज not. तो फिलहाल आई के साथ do not का प्रयोग है रूल के अकॉर्डिंगली, साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो उसने क्या कहा? I do not understand मतलब मुझे, मैं नहीं समझता, मतलब मुझे समझ नहीं आता, हाउ कैसे, द गोल्ड पीसेस सोने के टुकड़े, हैव चेंज्ड बदल चुके हैं, इनटू ऐश राख में बदल चुके हैं। प्लीज़ एक्सप्लेन कृपया करके समझाइए। चलिए आगे देखिए। The sadhu said मतलब कि साधु ने कहा, this house has divine influence. दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है, इस वाक्य जो है ये हमारा प्रेजेंट का पजेसिव वाक्य है। पजेसिव को आप ऐसे समझ सकते हैं, पजेसिव का मतलब होता है जब आप ये दिखाते हैं किसी के पास कुछ है या नहीं है, इस तरह के वाक्यों को पजेसिव वाक्य कहा जाता है, जहाँ पर हैज़ या फिर हैव का प्रयोग हेल्पिंग वर्ब के रूप में होता है, जहाँ पर आ, कोई भी नाउन या फिर एडजेक्टिव को प्रयोग किया जाता है हैज़ हैव के अलावा। तो क्या अर्थ हुआ? दिस हाउस मतलब ये घर, हैज़ डिवाइन इन्फ्लुएंस मतलब इस घर में, डिवाइन मतलब दैवीय और इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव। तो उन्होंने क्या जवाब दिया, साधु ने क्या कहा कि this house has divine influence मतलब ये इस घर में दैवीय प्रभाव है। एवरी नाइट मतलब कि हर रात, the earthen lamp glows. Earthen lamp का मतलब होता है दोस्तों मिट्टी का दीपक, जिसे हम दिया भी कहते हैं, उसे उसे अर्थन लैंप कहा जाता है। तो उन्होंने क्या कहा कि हर रात द अर्थन लैंप मतलब कि मिट्टी का दिया, मिट्टी का मिट्टी का दीपक, ग्लोज मतलब कि वो जलता है, and the gold pieces are scattered और सोने के सिक्के बिखर जाते हैं ऑन द फ्लोर फर्श पर। बट लेकिन when those gold pieces are collected लेकिन जब उन सोनों के टुकड़ों को इकट्ठा किया जाता है, दे चेंज्ड टू ऐश वो राख में बदल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आपको कहानी अच्छे से समझ आई गई होगी कि जो साधु जी थे उन्होंने उस चोर को यही बात बताई कि हर रात या मतलब ये जो घर है इसके अंदर एक दैवीय प्रभाव है और हर रात यहाँ पर एक मिट्टी का दिया जो है वो जलता है, जिसके कारण सोने के जो मतलब कि जो टुकड़े हैं वो फर्श पर बिखर जाते हैं। लेकिन but when those gold pieces are collected, लेकिन जब उन सोने के टुकड़ों को इकट्ठा किया जाता है, दे चेंज टू ऐश मतलब वो राख में बदल जाते हैं। चलिए आगे देखिए।
God has brought you to this house so that you learn a lesson. दोस्तों ये जो वाक्य है ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य है, इसको समझ लीजिए। जैसा मैं आपको बता चुका हूँ, प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब होता है वर्तमान में किसी क्रिया का पूरा होना पाया जाना, जहाँ पर हैज़ या हैव का प्रयोग हेल्पिंग ऑफ के रूप में होता है। तो यहाँ पर जो हमारा सब्जेक्ट है वो एक गॉड, जिसका मतलब होता है ईश्वर, ये एक सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर नाउन के साथ हैज़ का प्रयोग किया जाता है, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म। ब्रिंग का मतलब होता है लाना और थर्ड फॉर्म है ब्रॉड। तो क्या अर्थ हुआ इस लाइन का? God has brought you to this house, मतलब कि ईश्वर या कह सकते हैं भगवान आपको इस घर में लाया है, सो that ताकि, यू लर्न ए लेसन, ताकि आप एक सबक सीखो। Greed is never a good habit. तो उन्होंने देखिए कितनी अच्छी बात बताई दोस्तों। ग्रीड का मतलब होता है लालच, जो कि एक नाउन है। Greed is never a good habit मतलब लालच कभी भी एक अच्छी आदत नहीं होती है। You must leave the bad habit of stealing. दोस्तों मस्ट का प्रयोग जब किया जाता है जब हम किसी व्यक्ति को कोई बहुत ही अच्छी सलाह देते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एडवाइस हम देते हैं, जहाँ पर ज़रूर का और साथ में चाहिए का कॉम्बिनेशन होता है, तो वहाँ पर मस्ट का प्रयोग किया जाता है। और लीव मतलब छोड़ना, तो उन्होंने क्या कहा, you must leave the bad habit of stealing, मतलब आपको अवश्य ही चुराने की, मतलब चोरी करने की बुरी आदत को छोड़ देना चाहिए। लीव मतलब छोड़ देना। Kalu touched the sadhu feet. साधु में एपेस्ट्रोफी एस मतलब काके की, तो जब हम नाम या व्यक्ति के साथ को जोड़ेंगे तो एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे तो क्या अर्थ, अर्थ हुआ? Kalu touched the sadhu feet, मतलब कालू ने, टच मतलब छूना, स्पर्श करना, सेकंड फॉर्म में touched. Kalu touch the sadhu feet मतलब कालू ने साधु के चरणों को स्पर्श किया, मतलब उनके पैरों को छुआ। एंड प्रॉमिस्ड और वादा किया, टू लीव छोड़ देने का, हिज प्रोफेशन अपने, his profession of stealing forever, मतलब उसने अपने इस चोरी करने वाला का जो पेशा था उसको हमेशा के लिए छोड़ देने का उसने वादा किया। चलिए दोस्तों कहानी का जो मॉरल है वो भी एक बार देख ही लेते हैं, क्या मॉरल है। It is never too late to change your bad habits. दोस्तों बहुत ही अच्छी लाइन है, बहुत ही सार्थक जीवन में कुछ नया सिखाने वाली लाइन है। देखिए कितनी अच्छी लाइन यहाँ कही गई है कि it is never too late, मतलब अ, कभी भी बहुत ज़्यादा देरी नहीं होती है to change your bad habit, अपनी बुरी आदतों को बदलने में। तो दोस्तों जैसा हमने इस कहानी के अंदर देखा, जो मॉरल है बहुत ही अच्छा मॉरल है कि यदि आ, हमारे अंदर कोई भी कोई बुरी आदत है तो कभी भी आ, उस चीज़ के लिए देर नहीं हुई है, हम जब चाहें और यदि हम चाहें तो हम उन्हीं उन बुरी आदतों को छोड़ सकते हैं और हम एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। तो दोस्तों ये आज की एक छोटी सी कहानी थी अच्छे से मॉरल के साथ। यदि आपको कहानी सुनने में मज़ा आया हो और आपने कहानी से कुछ सीखा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और यदि कोई सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से बताएं। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.